Hello friend, myself doctor Jitendra. मैं पेट लवर और पशुपालक किसान भाइयों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो बनाता हूँ फ्रेंड, जो कि देसी इलाज के ऊपर बेस होता है, देसी उपचार। क्योंकि किसान भाइयों का एलोपैथ जो है ट्रीटमेंट कराने में बहुत ज़्यादा खर्च होती है, तो छोटी मोटी जो बीमारियाँ होती हैं, जो प्रॉब्लम होती है, उनके लिए मैं देसी उपचार बताता हूँ, ताकि हमारे किसान भाई का पैसा बच सके और अच्छे से अच्छे पशु का निदान हो सके कोई भी रोग से। तो आज जो टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो जो पशुओं के ऊपर एक्टोपैरासाइट लगते हैं, तो पशु के ऊपर जो कीट लगती हैं, जैसे जू हो गई, चीचड़ हो गई, किलनी हो गई, जिसको इंग्लिश में टिक्स, माइट्स, लाइस, कई प्रकार के कीड़े लगते हैं, ठीक है। तो इन कीटाणुओं से होता क्या है फ्रेंड, जैसे टिक है, जो किलनी जिसको गांव के भाषा में पूर्वांचल में बोलते हैं, ये किलनी वाहक होता है सर्रा जैसी बड़ी बीमारियों की। सर्रा एक ऐसी बीमारी है जिसमें नर्वस साइन आते हैं, लार गिरता है, बहुत तेज से बुखार होता है, कितने पशु डेथ हो जाती हैं अगर उसे टाइम से सही ट्रीटमेंट न दिया गया। तो ऐसी खतरनाक बीमारियों से बचाने के लिए पशुओं में टिक नहीं रहना चाहिए। और प्लस टिक, जू, चीचड़, किलनी, ये सब जब पशुओं में शरीर पे रहते हैं तो पशु बहुत बेचैन रहती है, इधर उधर पैर मारेगी, उनका प्रोडक्शन ऑफ मिल्क, जो मिल्क का फॉर्मेशन होता है वो कम हो जाता है, बहुत कम दूध देने लगती हैं। तो ये सब बहुत ज़्यादा किसान को इफेक्ट करती है। जहाँ पशु 10 लीटर दे रही है, अगर उस पर जू, किलनी मतलब टिक का एक्टोपैरासाइट है तो 5 लीटर पे आ जाती है, तो इससे किसान का इनकम भी बहुत कम हो जाता है। तो इन सब के लिए जो है हम देसी उपचार बताएंगे। वैसे एलोपैथ में जो डॉक्टरों द्वारा दी जाती है उसमें बहुत सी चीज़ें दी जाती हैं, जैसे साइबरमेथ्रिन, डेल्टामेथ्रिन साल्ट आती हैं, जिसको पानी में मिला के धोया जाता है पशु को ताकि ये एक्सटर्नल पैरासाइट हटाया जा सके। ऐसे ही आइवरमेक्टिन की इंजेक्शन लगाई जाती है खल में, चमड़े में, जो एक्टोपैरासाइट एंडोपैरासाइट दोनों को मदद करता है। लेकिन हमारा जो बेसिक यहाँ पे पर्पस है किसानों का पैसा बचाना, उनका इकोनॉमिक बढ़ाना, ठीक है। तो हम देसी इलाज बताते हैं जो कि जहाँ जहाँ हम डेयरी फार्म में बताए हैं वो किसान जो है अप्लाई किया और बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। हम दो चीज़ बताएंगे, दो स्टेप बताएंगे, जिसमें कि आपको किलनी, चीचड़, जू जैसे जो एक्सटर्नल पैरासाइट हैं, गाय, भैंस, भेड़, बकरियों के ऊपर पाए जाते हैं, उनसे निदान कैसे पा सकें। तो सबसे पहला है कि नीम की पत्ती वाला इलाज बताते हैं हम। कई किसान इसको अप्लाई किए हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। इसमें करना क्या है, आपको 5 लीटर पानी लेना है, नॉर्मल पानी 5 लीटर, ठीक है। उसमें जितना नीम की पत्ती डाल पाए उतना डाल दीजिए और उसको खूब बॉयल करिए, मतलब पानी को इतना पकाना है कि पानी आधा हो जाए। जो 5 लीटर पानी लिए हैं, 2 से 2.5 लीटर पानी बचे तब तक पकाना है नीम की पत्ती को। तो नीम की पत्ती की जो कड़वाहट है वो सब पानी में आ जाती है, उसमें एंटीसेप्टिक होती हैं और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो वो जब 2 लीटर पानी हो जाए गर्म करते करते 5 लीटर का, तो अब उसको छान के थोड़ा सा नॉर्मल, बहुत ज़्यादा जल रहा है तो नॉर्मल हो जाए, वही पशु को पूरे शरीर में लेप लगाएं। तो इससे क्या है, जो चाहे पशु में किलनी हो, कीड़े हो, जू हो और चीचड़ हो, कुछ भी हो, पशु का साफ हो जाता है। ये हमेशा आपको 15 से 20 दिन में पशुओं को जब भी नहलाएं तो नीम की पत्ती वाला प्रोसेस करें। आप देखेंगे एक ही दो साल में कि हम जहाँ पे किलनी का हमेशा इंजेक्शन लगवाते थे या छिड़काव कराते थे, अगर ये नीम की पत्ती आप डेली बेस पे यूज करें हर पंद्रह दिन एक महीना पे पशुओं पे, तो आप किलनी जैसे जो एक्टोपैरासाइट है पशुओं के ऊपर में उससे निदान पा सकते हैं। दूसरा जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने के लिए हम देसी उपाय बताते हैं फ्रेंड, वो है तमाकू। तमाकू को आपको एक पैकेट तमाकू लेना है, आधा लीटर पानी में 10 से 10 मिनट छोड़ देना है। जैसे तमाकू फूल जाए उसको मसल के पाउडर बना देना है, पानी में तमाकू का घोल बना लेना है। फिर 100 एम एल सरसों का तेल, दो से चार चम्मच सरसों का तेल उसमें मिलाना है और जिस भी गाय या भैंस या जो भी पशु है जिसके ऊपर टिक है, जू है, चीचड़ है, उसके शरीर पे इसका लेप लगा देना है। आधा घंटा ये लेप लगाने के बाद सूती बोरी से रगड़ रगड़ के साफ करना है। आप देखोगे उस शरीर से जो है गाय के या भैंस के जो भी चीचड़, किलनी, जू हैं वो सब झड़ जाती हैं। ठीक है, तो ये दो तरीका आप अपनाए अप्लाई करेंगे, आप देखेंगे कि आपका पैसा भी बचेगा, जो एलोपैथ में आप पैसा खर्च करते थे, उसके साथ साथ जो है अच्छा खासा निदान भी होगी जो एक्टोपैरासाइट पशुओं के ऊपर पाई जाती है, जिससे दूध घटता है। ठीक है, तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके नॉलेज अपडेट के लिए लाता रहता हूं फ्रेंड। जो भी किसान भाई हमें सुन रहे हैं, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें ताकि और भी किसान भाई के पास ये नॉलेज पहुंच सके। हमारा चैनल है Studybydrjk। कोई चीज़ ना समझ में आए तो हमें कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you friend, नमस्कार।